आज ETV Bharat में खास मेहमान हमारे साथ जुड़ रही हैं Rajya Sabha सांसद छाया वर्मा जी, और इनसे हम जानना चाहेंगे कि आज प्रदेश में महिलाओं की क्या स्थिति है, महिलाओं को लेकर किस तरह की तैयारी है, सरकार की किन योजनाओं का लाभ महिलाओं को मिल रहा है, और सबसे बड़ी जो उपलब्धि मिली है छत्तीसगढ़ सरकार को कि लैंगिकता समानता के मामले में छत्तीसगढ़ टॉप में रहा है, आखिर इसकी क्या वजह है? इन सभी तमाम विषयों पर चर्चा करने के लिए छाया वर्मा जी हमारे साथ मौजूद हैं। आपका ईटीवी भारत में बहुत बहुत स्वागत है। आप आपसे जानना चाहेंगे कि जो अभी लैंगिक समानता के मामले में छत्तीसगढ़ टॉप में रहा है, इसकी क्या मुख्य वजह मानती हैं, क्या ये?
धन्यवाद। देखिए, छत्तीसगढ़ आदिवासी बाहुल्य राज्य है और हमारी केंद्र, हमारी राज्य सरकार भूपेश बघेल जी की सरकार जब यहाँ, जब से यहाँ आई है तब से महिलाओं को समुचित स्थान मिल रहा है। अगर आप विधानसभा में देखेंगे तो तेरह महिलाओं को टिकट मिला, जिसमें दस महिलाएँ चुन के आई। शासन की अनेक योजनाएँ महिलाओं के लिए कारगर साबित हो रही है और सभी योजनाओं में हमारे राज्य की महिलाएँ बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रही हैं। चाहे वो अभी तो राशन दुकान भी महिलाओं के नाम से करने का चल रहा है। अगर मैं एक महत्वपूर्ण विषय आपके माध्यम से कहना चाहूँगी कि छत्तीसगढ़ पहला राज्य है जहाँ पर थर्ड जेंडर को अभी पुलिस में भर्ती लिया गया। हालाँकि वो सामान्य कोटे से आई हैं, सामान्य कोटे से चुन के आई हैं, परीक्षा एग्ज़ाम दे के आई हैं, लेकिन थर्ड जेंडर को किसी भी राज्यों ने नौकरी में प्राथमिकता नहीं दिया था, उनके आवेदन को ही निरस्त कर देते थे। लेकिन छत्तीसगढ़ वो पहला राज्य है जहाँ पर थर्ड जेंडर को प्राथमिकता मिली और उनको नौकरी में प्राथमिकता मिली, नौकरी मिली। और मैं चाहती हूँ कि इसी तरह अन्य राज्य भी उनका अनुकरण करें, क्योंकि वो भी हमारे मनुष्य हैं, वो भी हम हमसे जुड़े हुए लोग हैं। केवल एक लैंगिक विभिन्नता के कारण ही उनको समाज बहिष्कृत करता है, तो ये गलत बात है। इसके लिए छत्तीसगढ़ सरकार धन्यवाद के पात्र है। और मैं आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहूँगी कि आने वाले समय में थर्ड जेंडर को आरक्षण भी मिले, जिस तरह से अनुसूचित जाति जनजाति को मिलता है उसी तरह उनको भी आरक्षण मिले।
इस बात को आप क्या संसद में रखेंगे?
निश्चित रूप से संसद में इसका पूरे भारत में इसका रिसर्च भी चल रहा है और अभी आरक्षण की भी बात चल रही है। ये बात मैं कई बार रह, रख भी चुकी हूँ और आने वाले समय में भी इसको पुरजोर तरीके से रखूँगी कि थर्ड जेंडर को मुख्य धारा में जोड़ा जाए।
अच्छा, छत्तीसगढ़ में परंपरा भी रही कि यहाँ के मुख्य जो महिलाओं को मुखिया बनाने की परंपरा, राशन कार्ड में महिलाओं का नाम, मकानों में भी जो महिलाओं के अगर नाम पर रजिस्ट्री की जाती है, दूसरी जगहों पे भी है, उनमें रियायत दी जाती है। तो क्या महिलाओं को आगे लाने के लिए सरकार प्रयास कर रही है?
आ, मैंने पहले ही कहा कि छत्तीसगढ़ आदिवासी बाहुल्य क्षेत्र है और आदिवासी समाज में महिला प्राथमिकता होती है। उनके घर में जैसे अभी हम कुछ दिन पहले हम आसाम गए थे, वहाँ भी पता चला कि जब लड़का लड़की की जब शादी होती है तो लड़का लड़की के घर आता है। उसी तरह से आदिवासियों के आदिवासियों में कुछ और समाज होते हैं, उनके यहाँ ये कल्चर है कि मातृ प्रधान चलता है।
स्कूलों में भी माँ का नाम चलता है और छत्तीसगढ़ इसका एक बहुत बड़ा बड़ा उदाहरण है। और हमारी सरकार, भूपेश बघेल की सरकार भी चाहती है कि महिलाओं को प्राथमिकता मिले और महिलाएँ बहुत अच्छे से काम करती हैं, ईमानदारी से काम करती है। आप देखेंगे कि जितने भी ग्राम पंचायत है छत्तीसगढ़ में, चाहे कहीं भी, जहाँ भी महिला सरपंच है जिस ग्राम पंचायत में, वहाँ पर आपको भ्रष्टाचार कम देखने को मिलेगा। चाहे विधानसभा में हो, चाहे लोकसभा में हो, चाहे कहीं भी हो, जहाँ पर महिला नेतृत्व करती है, वहाँ पर कम भ्रष्टाचार देखने को मिलता है और काम संजीदगी के साथ, ईमानदारी के साथ काम होता है और महिलाएँ जिस काम को सोचती हैं उसको अंतिम चरम तक पहुँचाने का प्रयास करती हैं और ईमानदारी से काम करती हैं।
मतलब जितने पुरुष प्रतिनिधि हैं या अधिकारी कर्मचारी हैं वो भ्रष्टाचार करते हैं इस हिसाब से तो।
मेरा ये कहना नहीं है कि पुरुष भ्रष्टाचार करते हैं, लेकिन आप आंकड़े निकाल के देख लीजिए, महिलाएँ भी भ्रष्टाचार करती हैं, ये मैं नहीं कहती, लेकिन एक तुलना की बात हो रही है। अगर हम तुलना करेंगे तो महिलाएँ बहुत सादगी और ईमानदारी के साथ काम करती हैं और हमारी सरकार, भूपेश बघेल की सरकार, महिलाओं को प्राथमिकता में हर चीज़ में, चाहे संगठन में हो चाहे सत्ता में हो, आप स्वयं देख रहे हैं विधानसभा में, ग्राम पंचायतों में जितना आरक्षण महिलाओं को है उससे ज़्यादा हमारी महिलाएँ चुन के आई हैं। तो ये
अच्छा, आरक्षण की बात करते हैं, देश में भी आरक्षण की बात की, महिलाओं को तैंतीस परसेंट आरक्षण की बात कही थी, लेकिन वह अभी तक हो नहीं पा रहा है सर।
ये तो भारतीय जनता पार्टी की केंद्र सरकार की सोची समझी रणनीति के तहत नहीं नहीं हो रहा है महिला आरक्षण। हमारी सोनिया गांधी तो कहती है आप बिल लाएं, विधान लोकसभा में विधानसभा में बिल लाएं और हम पास करेंगे, केंद्र में उस बिल को पास करेंगे, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के कथनी और करनी में हमें ज़मीन आसमान का अंतर देखने को मिलता है।
मतलब ये महिला विरोधी पार्टी है भारतीय जनता पार्टी की आपके हिसाब से?
मेरे हिसाब से पूरी तरह से महिला विरोधी पार्टी है। जब कांग्रेस की सरकार थी, जब मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे, तब तो उन्होंने विरोध भी किया, तब उन्होंने ये कहा कि हमारी सरकार आएगी तब हम बिल लाएंगे, लेकिन इतने दिन हो गया, एक तरफा उनका शासन है, एक तरफा उनके सांसद हैं सदन में, लेकिन उस बिल को लाना तो क्या, उस बिल के बारे में कभी चर्चा भी नहीं होती। तो निश्चित रूप से मैं कह सकती हूँ कि भारतीय जनता पार्टी महिला विरोधी, एक उनका विंग है भारतीय जनता पार्टी का आरएसएस, जिसमें एक भी महिला प्रतिनिधि नहीं रहती, तो इससे मुझे लगता है कि भारतीय जनता पार्टी महिला विरोधी पार्टी है।
अच्छा, ये तो महिलाओं की बात हुई, अभी वैक्सीनेशन की बात की है। कोरोना काल में वैक्सीनेशन को लेकर काफ़ी अफरा तफरी मची हुई है, कई जगह वैक्सीन नहीं मिल रही है, लोग चक्कर काट रहे हैं। तो क्या लगता है कि इस वैक्सीनेशन को लेकर और कोरोना से लड़ने की लड़ाई में जो केंद्र सरकार है और राज्य सरकार में सामंजस्य स्थापित नहीं हो पा रहा है, दूरियां ज़्यादा हैं?
वैक्सीनेशन पूरे नरेंद्र मोदी की फेलवर नीति है।
आपको मैं बताना चाहूँगी, जब बजट पास हुआ तो 35 करोड़ निर्मला वित्त निर्मला सीतारमण जी वित्त मंत्री हैं जो भारत की, उन्होंने वैक्सीनेशन के लिए 35 करोड़ निकाला बजट में, पास किया पैंतीस हज़ार करोड़, और हम सबने उसमें सहमति जताई, वो बिल पास हुआ।
पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार करोड़।
लेकिन कहाँ गया वो पैंतीस हज़ार करोड़? आज केंद्र सरकार राज्य के भरोसे छोड़ दी है, बोलती है कि आप पैसा दो और आप वैक्सीन खरीदो। उसके बाद भी हम, जैसे हमारा छत्तीसगढ़ राज्य है, हम पैसा दे के वैक्सीन नहीं खरीद सकते। जिस राज्य से भी, जहाँ जिस देश से भी वैक्सीन खरीदेंगे वो पहले भारत सरकार के पास आएगा और भारत सरकार निर्धारित करेगी किस राज्य को कितना देना है। तो ये तो राज्यों के साथ नाइंसाफ़ी है। पैसा भी हम दे रहे हैं और उतनी मात्रा में हमको वैक्सीन भी नहीं मिल पा रहा है और कब किसको लगाना है ये निर्धारण भी केंद्र सरकार कर रही है। ये पूरी तरह से नरेंद्र मोदी जी की फेलवर नीति है और राज्य सरकार, हमारी सरकार, छत्तीसगढ़ की सरकार वैक्सीनेशन को लेके पूरी तरह से संजीदा है। जब किसी राज्यों ने खरीदने की बात नहीं कही थी तभी भूपेश बघेल जी ने कह दिया था कि वैक्सीन का पैसा हम अपने राज्य के पैसे से खरीदेंगे और हम निःशुल्क वैक्सीन कराएंगे। मैं आपके चैनल के माध्यम से नरेंद्र मोदी जी को कहना चाहूँगी कि दो लहर, दूसरा लहर जो हमने बहुत विषम परिस्थिति में गुजारा है, कोई परिवार ऐसा नहीं होगा जिसके नज़दीक के लोगों को हमने खोया ना हो। मैं चाहती हूँ कि तीसरा लहर ना आए और तीसरा लहर आने से पहले सबको वैक्सीनेशन और निःशुल्क वैक्सीनेशन हो जाए, ये मैं कहना चाहूँगी आपके चैनल के माध्यम से। और मोदी जी इस वैक्सीनेशन नीति में पूरी तरह से, मतलब पूरी तरह से फेलवर हैं। उनकी सोच ही नहीं थी कि एक समय ऐसा था कि जब वो दूसरे राज्यों को, दूसरे देश को वैक्सीन भेजे, जब आप, आपके पास खुद के पास पैसा नहीं है, आपके पास खुद के पास वैक्सीन नहीं है, तो आप दूसरे राज्य को क्यों वैक्सीन दिए? हमारे लोग आज वैक्सीन के लिए दर दर भटक रहे हैं और आप अपना वाहवाही लूटने के लिए दूसरे राज्य को वैक्सीन, दूसरे देश को वैक्सीन दे दिए। ये तो गलत है और ये आप, हम इसका बहुत विरोध करते हैं।
मतलब ये वैक्सीनेशन इसी रफ्तार से चलता रहा तो लगता नहीं है कि तीसरी लहर के पहले लोगों को वैक्सीन लग पाएगी।
लगता तो ऐसी है, मोदी जी नहीं चाहते। मोदी जी को एक तरह से देश, पूरी उनकी हर नीति फेलवर रही है। आज तक इनके सात साल के कार्यकाल में देख लीजिए, कोई भी ऐसा नियम उन्होंने नहीं लाया जो सक्सेस रहा हो। अगर मैं गिनाना चाहूँ तो बहुत सारा है। उन्होंने बहुत सारे वादे करके प्रधानमंत्री बने, एक बार बने, दूसरी बार बने, लेकिन कोई भी उनका नियम और नीति सक्सेस नहीं रहा। सत्तर साल में कांग्रेस पार्टी ने जो देश को कमाया था, जो नाम ऊंचा किया था, जो ग्रोथ बढ़ा था भारत का, वो आज ख़त्म हो गया है। और मोदी जी ने पैंतीस प्राइवेट पैंतीस गवर्नमेंट सेक्टर को बेच बेच के जो कांग्रेस ने बनाया था, जिस समय कांग्रेस की सरकार थी तब वो बनी थी, उसको बेच बेच के खाने का काम कर रहे हैं। और ऐसा लगता है कि आने वाले समय में मोदी जी पूरे देश को कंगाल कर देंगे और सब चीज़ को प्राइवेट सेक्टर में बांट देंगे। और प्राइवेट सेक्टर में जाने से सबको बेच देंगे, प्राइवेट सेक्टर में जाने से भारत देश के लोगों में भुखमरी की स्थिति आ जाएगी, ऐसा आने वाले समय में मुझे लगता है।
आप कह रहे हैं मोदी सरकार फेलुअर रहे, तो क्या वजह कि दूसरी बार भी मोदी को चुन लिया जनता ने?
देखिए, चाय एक ही बार अच्छा लगता है, दूसरे बार चाय बासी हो जाता है। चलो जनता ने दूसरे बार दे दिया, लेकिन आने वाले समय में निश्चित रूप से वो चाय अब नहीं चलेगी।
अच्छा, अभी महंगाई की बात की है, महंगाई बहुत तेज़ी से बढ़ा है। पिछले अगर कुछ सालों की बात की जाए तो दोगुने से तीन गुना चीज़ें हो गई, चाहे पेट्रोल, डीजल, खाने का तेल हो, रसोई गैस हो, ये तमाम चीज़ें लगातार महंगी होती जा रही है। इसकी वजह क्या मानते हैं और इसे रोकने के लिए क्या प्रयास किया?
देखिए, जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है, हर चीज़ की महंगी होती गई है, चाहे वो तेल हो, चाहे गैस सिलेंडर हो, कोई भी चीज़ को आप उठा के देख लें, नमक तक पाँच रुपए में टाटा नमक मिलता था, आज दस रुपए में मिल रहा है। हर चीज़ की कीमत महंगी हुई है और इसकी वजह तो मैं पूरी तरह से मोदी जी की फेलवर नीति ही मानूंगी। जब अब ये अभी भी भारत को एक गुजरात समझ रहे हैं, मुख्यमंत्री थे तब जैसा काम करते थे वैसा अभी काम करते हैं, किसी की सुनते नहीं। अभी अगर किसी चीज़ के काम, कोयले का हो चाहे रेल बेचने का हो, कुछ हो, तो वो संबंधित विभाग के मंत्री से पूछते नहीं कि इसमें क्या होगा, विभाग के अधिकारी से पूछते नहीं अगर हम इसको ऐसा करेंगे तो क्या होगा। केवल दो लोग ही इस देश को चला रहे हैं और अपना मनमानी कर रहे हैं, और ये उनकी मनमानी पूरी भारत की जनता देख रही है। आने वाले समय में ये बिल्कुल नहीं चलेगा। और महंगाई तो इतनी अधिक हो गई है कि अब बोलते हैं कि पकौड़े तलो, लेकिन अब पकौड़े तलने के लिए बस कटोरा ही हाथ में रह जाएगा लोगों के, ऐसा लगता है।
अब महंगाई की बात कर रहे हैं, लेकिन क्या कारण है कि विपक्ष इस मुद्दे को जनता के बीच नहीं ले जा पा रहा है या फिर इसको लेकर दबाव नहीं बना पा रहा है केंद्र सरकार पर, क्या कारण मानते हैं?
दबाव तो पूरी तरह से बना रहे हैं और लेके जा रहे हैं। जनता स्वयं समझदार है और जनता जान रही है कि हम कहाँ से कहाँ थे और कहाँ हो रहे हैं। और जब सत्र चलेगा तो फिर पुरजोर तरीके से विरोध करेंगे, चाहे कोई भी बात हो। किसान लोगों की बात अगर आप करेंगे तो किसान लोग अभी देखिए कितने दिन से, छः महीना से लगभग बैठे हुए हैं बॉर्डर पे, उनकी नहीं सुन रहे हैं, वो किसी की सुन ही नहीं रहे हैं। सब लोग विरोध कर रहे हैं और पुरजोर तरीके से विरोध हो रहा है।
अभी भी आप लोगों ने प्रचार पर मतलब महंगाई को लेकर आंदोलन शुरू कर दिया, अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस लिए छः छः मंत्रियों ने मोदी सरकार के सात साल के कार्यकाल को गिनाया, नाकामियों को गिनाया। आप लोग भी आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं, क्या लगता है आने वाले समय में और इसको बड़े रूप से करने जा रहे हैं? क्यों
निश्चित रूप से आने वाले समय में बृहद रूप से ग्राम पंचायत स्तर पे जाके ये आंदोलन चलेगा।
अच्छा, ये तो रही राजनीतिक बातें और चीज़ें। अब आपसे संबंधित जानते हैं, आपके कार्यकाल में ऐसे कौन सी बातें रही, आपने क्या किया जो उसको लोगों के बीच में लोगों को लाभ मिला हो?
देखिए, मेरा कार्यकाल पाँच साल पूरा हो गया है, छठवां अब शुरू होने वाला है, इसी एक साल बचा है मेरा कार्यकाल। अगर मैं अपने कार्यकाल की उपलब्धि गिनाना आप पूछ रहे हैं तो शुरू के दो साल मैं सरकार बनाने में लगाई अपना पूरा फंड और पूरा एनर्जी और पूरा ताकत, पूरे छत्तीसगढ़ के हर ब्लॉक तक मैं पहुंची। तो मैं सोचती हूँ कि सरकार बनाने में मेरी भी कुछ, जैसे गिलहरी ने समुद्र को बांधा, उस तरह से मैंने भी अपना प्रयास किया। अगर एक उपलब्धि ऐसा पूछेंगे तो ऐसा बताना मुश्किल रहता है, लेकिन फिर भी बहुत सारे ऐसे काम मैंने किया है जिसको मैं अपना उपलब्धि समझ सकती हूँ। चाहे कोरोना काल में एम्बुलेंस देने की बात हो, चाहे वैक्सीनेशन कराने की बात हो, चाहे कोई भवन बनाने की, सांस्कृतिक भवन बनाने की बात हो, सरकार बनने से पहले चाहे राजीव भवन में अपना सहयोग देने की बात हो, तो ऐसे बहुत सारे छोटे-छोटे काम हैं जिसको मैं अपनी उपलब्धि समझती हूँ।
अच्छा, आप राज्यसभा सांसद हैं, आपकी भी उम्मीद है और ज़्यादा होगी कि आप इससे और आगे जाएं। क्या आगे का आपका जो है क्राइटेरिया, क्या सोच के रखा है आपने आगे?
नहीं, अभी तो ऐसा कुछ नहीं है। पार्टी जो मुझे योग्य समझेगी, जिस योग्य समझेगी, मैं उसी स्तर पे जाके काम करूँगी, चाहे कोई बड़ा पोस्ट हो चाहे छोटा पोस्ट हो। मेरी अपनी कोई दिली इच्छा नहीं है कि मुझे ये ही बनना है, लेकिन पार्टी जो निर्धारित करेगी उसे मैं ईमानदारी से करूँगी।
छत्तीसगढ़ की महिलाओं से क्या अपील करना चाहेंगे आप?
अभी तो देखिए पूरे भारत में और के साथ साथ छत्तीसगढ़ में भी विषम परिस्थिति है, तो मैं इस परिस्थिति में महिलाओं को यही कहना चाहूँगी कि सब लोग वैक्सीनेशन कराएं, अपने घर परिवार में सबको टीका लगाएं और इस कोरोना काल में अपने आप को जितना अधिक हो सके सुरक्षित रखें और आसपास के लोगों को समझाएं। और इसके बाद जो विकास की बात है या राजनीति की बात है, तो मैं महिलाओं से यही कहना चाहूँगी कि आप जितना आप में क्षमता है, जितनी एनर्जी है, उतना आप समाज निर्माण में लगाएं, अपने परिवार को सुरक्षित रखें।
तो ये थी छाया वर्मा जी, जिन्होंने राजनीतिक पहलू, केंद्र सरकार से जो है दूरियां बनी है वो चीज़ें, पार्टी स्तर पर क्या काम किया, महिलाओं की भी प्रदेश में क्या स्थिति है, इन सारे विषयों पर विस्तार से जानकारी दी दी और महिलाओं से अपील की वैक्सीनेशन कराएं और जो राज्य के निर्माण में अपना सहयोग दें। और आगे आने वाले समय में इनकी जो ख्वाहिश है, उन्होंने कहा कि जो पार्टी इनको निर्देश करेगी वे करेंगे। इसलिए मतलब ऐसा नहीं कह सकते कि इनकी कोई लंबी आगे कोई सोच है या कह सकते हैं आगे कोई ऐसे मुकाम पे, उनका कहना है कि जो पार्टी निर्देश करेगी वो करेंगे, चाहे कोई भी काम हो। कैमरा मिथिलेश साहू के साथ प्रवीण कुमार सिंह, ईटी भारत, रायपुर।